कि दोस्त नमस्कार मैं कृष्ण अधाव आपके अपना यूट्यूब चैनल प्रुपटी वाला लाजी में स्वागत है दोस्तों एक बड़ फिट से नए वीडियो ने लोकेशन के प्लोट के साथ मैं उपस्तित हूँ और आप लोग को बताने जा रहा हूं यह लोकेशन है कहां पे दोस्तों चलते हैं वीडियो में आगे हैं दोस्तों अपनी जो लोकेशन पलवल कोट के पास है दोस्तों पलवल कोट पलवल कोट के पास है दोस्तों और पलवल ह प्राइम लोकेशन की दूरी पर के MP हाइवे जो कãyम्री मानेश्वर पलवल वाली हाइवे जो हैं वूशिका नाम है के MP हाईवे बहुत सरकार का प्रावधान है के केमपी हाइवे के दोनों तरफ दो किलो मीटर में हाइटेक सीटी बनाने जा रहा है तो उस है टेक सी टच में आपका कलोणी आने वाला है दोस्तो और ओभी लो प्राइज में दोस्तो क्योंकि इतना कम प्राइज में आपको दिल्ली एंसीर में stylिण संभव नहीं है क्योंकि इसका वने वाली है और तो देर मत करें और इस वीडियो को देखते ही शेएर कड़े क्योंकि यह जो वीडियो आपको बताने जा रहे हैं और यह लोकेशन इसन दिखाने जा रहे है कि इसमें रजिस्ट्री भी है मोटेशन भी है और रजिस्ट्री मोटेशन होने के बाद आपको बैंक लोन भी मिलेगा दोस्तों क्योंकि इसमें पकी रजिस्ट्री मोटेशन आप लोग को मात्र 50% पेमेंट पर मैं आप लोग को करने चारा हूं दोस्तों पूरी पेमेंट दे बिल्कुल सामने में अपनी ये साइट है दोस्तों तो देर मत करें दिये हुए नंबर पे अभी कॉल करें आज ही संपर करें हमारे ओफिस ग्यारवट्टा छे बैसला कंप्लेक्स बदरफुल बोडर नहीं दिली क्योंकि दोस्तों इतने प्राइम लोकेशन और इतने कम रेट क्यों हो सबका जबसपन होता है कि अपना घर होना चाहिए बहुत से परदेशी लोग है जो आते हैं कमाते हैं दोस्तो है आप लोग को बताना चाहूंगा ये जो अपका बुढ़ाप़े का साहारा होगा दोस्तों क्योंकि जो प्राइबेट जॉब करते हैं 20,000-25,000-15,000 की जो जॉब करते हैं वह अपना घर नहीं ले पाते दोस्तों तो उसके लिए कम बज़ेट का प्रॉट ले कराया हूं क्योंकि वही लोग का सपना पूरा हो सकता है जो 15,000 महिना कमाते हैं अभी सपना पूरा सकता है दोस्तों तो दिर मत करें दिवाइत नंबर पर अभी संपर्क करें पलबल जीलात कोट के तच में वाली प्रोकर्टी क्योंकि आपको पतातू पंट एटे धाय किलोमीटर दूरी पी पी में हचें हेच जोंद मनेगा। और तच में आने नए नए प्रोपटी लेकर के आपके पास हैं नए नए माकान लेकर हैं नए फ्लेट लेकर हैं नए दुकान लेकर के हैं दोस्तों तो कॉमेंट जरूर किजेगा यह जो हमारी साइट है यह कम बजेट की जो प्रजेक्ट है आप लोग को कैसा लगा और इसके साथ सेयर करना न नमस्कार जैं